C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारप्रस्तुत है जमात दो की उर्दू की पाठे पुस्तक इप्तेदाई उर्दू के एक पाठ पर आधारित कारेक्रम नन्ही परी मुद्दतें गुजरीं किसी जंगल में एक नन्नी सी परी हरी हरी घास पर इधर उधर टहल रही थी बहुत ही छोटी परी थी आज पहली मरतवा उसे चलने फिरने का मौका मिला था यही वजह थी कि वो अच्छी पुरी परीयों में तमीज ना कर सकती थी उसने काले काले बरसने वाले बादल कभी देखे ही ना थे ना कभी मेह बरसते देखा था जब काली घटा घिर कर आई तो नन्नी परी सहम से गई अब मेह की बूंदें पढ़ने लगी परी घबरा कर चिलाने लगी तुम मेरे खुबसूरत पर खराब ना करो मेरे पास से दूर रहो बारिश के गत्रे ना थमे पहले से भी ज्यादा जोर से गिरने लगे नन्नी परी के पर भीग कर भारी हो गए वो अब उड़ना सकती थी वो रोने लगी पास ही एक बोड़ी परी रहती थी उसका काम ये था के भूली भटकी परीयों की मदद करती थी वो परीयों को लिखना पढ़ना भी सिखाती थी इसलिए परिस्तान में इस बूड़ी परी को सब परियां उस्तानी परी कहती थी और उसकी इज़त करती थी बूड़ी परी नन्नी परी के पास आई और बोली प्यारी बेटी, तुम घबराओ नहीं, मैं तुम्हारी मदद करूँगी, तुम्हारे पर अभी खुश्खो जाएंगे बेटी, मेरी नजर जरा कमजोर है, तुम गौर से देखो, आस्मान पर एक रंगीला जूला नजर आ रहा है नन्नी परी ने देखा, तुम आस्मान पर उसे धनक दिखाई दी धनक देखकर नन्नी परी बोली दादी, देखो तो कैसा अच्छा जूला है, जी चाहता है कि यहां से उड़कर उस जूले में खूब जूलूं ये बारिश के खत्री जल्दी बंद हो जाएं, तो मैं दोड़ती, कूटती, फानती, भागती चली जाओं बूरी परी ने नन्नी परी कि जब ये बाते सुनी, तो पहले तो जरा मुस्कुराई, फिर बोली बेटी, धनक और बारिश को तुम अलग-अलग नहीं कर सकती, इन ही कत्रों ही से तो धनक बनती है बूरी परी ने नन्नी परी को एक जगा घास पर से बारिश के कत्रे उठा कर दिखाए वाकई, उन्हें सूरज के सामने रखने से तरह तरह के रंग दिखाई देते थे उस दिन से नन्नी परी बूरी परी के पास आती थी और पढ़ना लिखना सीखती थी थोड़े दिन में उसने इतनी बाते सीख ली कि तमाम परिस्तान में उस नन्नी परी के बराबर कोई न जानता था तमाम परियां उससे मश्वरा करती कुछ दिनों के बाद वो पूरे परिस्तान की मलिका बन गई चांद में परियां रहती हैं सब बच्चों को सुलाती हैं और फिर खौब दिखाती हैं अम्मा बाजी कहती हैं चांद में परियां रहती हैं मैं तो आज न सूँगा रात गए तक जागूंगा बाहर बाग में बैठूंगा चांद की परियां देखूंगा अम्मा बाजी कहती हैं चांद में परियां रहती हैं नजमनिगार अफसर में रठी मश्क पढ़िये और समझे तमीज फर्क मिह बारिश घटा गहरा बादल बरसने वाला बादल गत्रा बूंद परिस्तान परियों के रहने की जगा खुश्क सूखा वाकई सचमुच धनक आस्मान पर साथ रंगों का निस्फ दाइरा दोस्तों गौर कीजिए कि दोड़ना भागना कूदना और फांदना इन शब्दों में क्या फर्क है? अभी आप सुन रहे थे कारेक्रम नन्ही परी कारेक्रम समन्वे प्रोफेसर राजिंदर पाल अकाद्मिक समन्वे डॉक्टर रिज्वानूल हक कलाकार शमाईल पर्वेज और पर्वेज गौहर तक्निकी समन्वे बटी लैंग लिंग्डो ध्वन्यंकन विकास सांगवान और शानू मुक्सीम निर्मान सहयोग कुसुम लता निर्देशन तथा निर्मान विमलेश चौधरी प्रियश्रोता यदि आप हमारे कारेक्रमों पर प्रतिक्रियाएं देना चाहते हैं तो हमारे टोल फ्री नंबर पर हमसे संपर्क कर सकते हैं हमारा टोल फ्री नंबर है आठ आठ शून्य शून्य चार चार शून्य पांच पांच नौ आप हमसे हमारे इमेल पर भी संपर्क कर सकते हैं हमारे इमेल का पता है audio at ciet.nick.in या कारिक्रम ciet-ncert नई दिल्ली भारत द्वारा प्रस्तूत किया गया हमारे इमेल किया ओ्रस्तूत किया ठरत हैं शुझे हमारे बारत औरत किया रह मारे ठिल्ली ऑ सकते हैं मैम टीक्वार